नमस्कार, स्वागत है आपका NewZ World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। आप देख रहे हैं GoodMorningIndia. देश में कोरोना का कहर कम होता नहीं दिख रहा है। कई राज्यों में कोविड 19 की वजह से पाबंदियां भी लगा दी गई हैं। कोरोना का सबसे ज्यादा कहर महाराष्ट्र पर टूटा है। हालांकि महाराष्ट्र में कोरोना की रफ्तार पर बीते कुछ दिनों की तुलना में लगाम लगी है, लेकिन तब भी महाराष्ट्र में पिछले 24 घंटे में करीब अट्ठाईस हजार नए केस सामने आए हैं, जबकि कोरोना के चलते करीब 140 लोगों की मौत हुई है। अकेले मुंबई की बात करें तो वहां कोरोना के 4,760 नए मामले सामने आए हैं। आंकड़ों के मुताबिक मंगलवार को राज्य में 27,918 नए मामले दर्ज किए गए थे। राज्य में किसी एक दिन में सर्वाधिक मामले दो दिन पहले सामने आए थे, जबकि 40,414 लोगों के संक्रमित होने की पुष्टि हुई थी। महाराष्ट्र में नए मामलों की संख्या में कमी संभवत कम संख्या में जांच किए जाने के चलते आई है। मंगलवार को एक लाख उनतीस हजार आठ सौ छिहत्तर नमूनों की जांच की गई, जबकि एक दिन पहले एक लाख छत्तीस हजार आठ सौ अड़तालीस नमूनों की जांच की गई। संक्रमण से और 140 मरीजों की मौत होने के साथ ही राज्य में महामारी से मरने वालों की कुल संख्या बढ़कर चौवन हजार चार सौ बाईस पहुंच गई। महाराष्ट्र में मंगलवार को 23,820 मरीजों को अस्पताल से छुट्टी भी दे दी गई। इस तरह इस रोग से उबरने वालों की संख्या राज्य में बढ़कर तेईस लाख सतहत्तर हजार एक सौ सत्ताईस हो गई है। बॉलीवुड एक्टर एजाज खान को नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी कि एनसीबी ने देर रात गिरफ्तार कर लिया। एनआईए को शक है कि एजाज खान ड्रग्स लॉर्ड फारूक बटाटा और उसके बेटे शादाब बटाटा के साथ काम करता है और ड्रग्स सिंडिकेट का हिस्सा भी है। एजाज से कल एनसीबी ने घंटों पूछताछ की थी, इसके बाद उसे गिरफ्तार कर लिया गया। बता दें, इससे पहले एनसीबी ने ड्रग्स लॉर्ड फारूक बटाटा से करीब आठ घंटे तक पूछताछ की और फिर उसे जाने दिया। फारूक के बेटे शादाब को पिछले हफ्ते ही एनसीबी ने एक छापेमारी के दौरान गिरफ्तार किया था। उसके पास से करीब दो करोड़ रुपए की ड्रग्स की खेप भी बरामद की गई थी। शादाब से पूछताछ के दौरान कई सेलिब्रिटीज के नाम भी सामने आए थे। एजाज खान मंगलवार को राजस्थान से जैसे ही मुंबई लैंड हुआ, उसे एनसीबी ने नोटिस देते हुए हिरासत में ले लिया। बता दें, एनसीबी ने एजाज की लेकर अंधेरी और लोखंडवाला के कई ठिकानों पर छापेमारी भी की गई, लेकिन अभी साफ नहीं है कि इस छापेमारी के दौरान ड्रग्स की बरामदगी हुई है या नहीं। लेकिन छापेमारी के बाद एजाज खान को गिरफ्तार कर लिया गया है। राजधानी दिल्ली के पश्चिमी उत्तर प्रदेश के दर्जन भर जिलों के बीच का सफर एक अप्रैल से आसान होने वाला है। केंद्रीय सड़क और परिवहन राजमार्ग मंत्रालय की ओर से दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे को शुरू करने की मंजूरी मिलने के बाद इसे एक अप्रैल से खोल दिया जाएगा। इससे पहले मंगलवार को इसे ट्रायल के लिए खोला गया, लेकिन औपचारिक रूप से एक अप्रैल से ही इस पर वाहन फर्राटा भर सकेंगे।
इसका सबसे बड़ा लाभ ये होगा कि अब दिल्ली से वाहन मेरठ सिर्फ और सिर्फ 60 मिनट में और गाजियाबाद से मेरठ 30 मिनट में पहुंच सकेंगे। जब ये तय हो गया है कि 1 अप्रैल से दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे चालू कर दिया जाएगा, जिसके बाद दिल्ली से मेरठ, गाजियाबाद, हापुड़, शामली, मुजफ्फरनगर के साथ उत्तराखंड के लोग भी इसका लाभ उठा सकेंगे। कुल मिलाकर दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे के वे पश्चिमी यूपी और उत्तराखंड की कनेक्टिविटी के लिहाज से एक्सप्रेसवे महत्वपूर्ण साबित होगा। अपुष्ट सूत्रों के अनुसार 31 मार्च ट्रायल होगा और दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे की शुरुआत के अगले दिन यानी कि 1 अप्रैल से टोल वसूली भी शुरू हो जाएगी। वैसे अभी टोल दरें निर्धारित नहीं की गई हैं, संभव इसमें 3-4 दिन का समय लग जाएगा, तब तक इस पर मुफ्त सफर हो सकेगा। GoodMorningIndia में फिलहाल के लिए बस इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए NewZ World India.